Hey guys, welcome back to the channel. दो महीने बाद एंड एक्सट्रीमली सॉरी जो डिले हुआ उसके लिए, बट नॉनदलेस अभी अपना जो टॉपिक है उसके ऊपर बात करते हैं। तो लास्ट वाली वीडियो में हमने हमारी जो splendor है उसके क्रैंककेस के अंदर बैरिंग्स है उनको इंस्टॉल किया था और उसका tutorial है वो मैंने शो किया था। तो अब बारी आती है जो gearbox है उसको आप कैसे असेंबल कर सकते हैं और कैसे चेक कर सकते हैं कि कोई पार्ट डैमेज है या नहीं है, और अगर डैमेज है तो उसको रिप्लेस कैसे करते हैं, उन सारी चीज़ों के ऊपर हम ये जो वीडियो है इसमें बात करने वाले हैं। साथ ही साथ जो splendor वाला gearbox है वो हीरो की और भी काफ़ी सारी बाइक्स में यूज होता है। सो आई थिंक इससे आप लोगों की काफ़ी हेल्प होने वाली है। So without wasting much time let's get started. Alright, so first of all जो गियर्स हैं उनको मैंने प्रॉपर्ली अरेंज कर दिया है। सो बेसिकली ये अपनी आउटपुट शाफ्ट है और ये इसके सारे गियर्स हैं, ये अपनी इनपुट शाफ्ट है और ये इसके सारे गियर्स हैं। वेल, इनकी जो ऑर्गेनाइजेशन है, मतलब कौन सी चीज़ कहाँ लगेगी, मैंने तो उनको एग्जैक्टली उस ऑर्डर में कर रखा है। बट एक चीज़ जो आप यहाँ पर कर सकते हैं, अगर आपको ये ऑर्डर है ये याद नहीं है या पता नहीं है तो भी, वो ये है कि आप जो आउटपुट शाफ्ट के गियर्स हैं उनको अलग कर सकते हैं as compare to input shaft के जो गियर्स हैं, बिकॉज इनपुट शाफ्ट के गियर्स यूजुअली छोटे हैं और उनका जो इनर डायमीटर है वो भी आउटपुट शाफ्ट वाले जो गियर्स हैं उनके कंपैरिजन में कम है। तो आप बस इतना कर लें कि इनपुट शाफ्ट और उसके जो गियर्स हैं उनको डिफ्रेंशिएट कर लें आउटपुट शाफ्ट और उसके गियर्स से। और बारी आती है इन लॉक्स की और वॉशर्स की, तो वो जब अपन असेंबल करेंगे तब मैं फिगर आउट करवा दूंगा। बाकी अगर आप एज ए रेफरेंस इसको काम में लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आप जो फ्रेम है उसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ये आपको फ्यूचर में काफी हेल्प करेगा। एंड अब बारी आती है सबसे पहले इंस्पेक्शन की, तो हम एक एक करके इन सारी चीज़ों को इंस्पेक्ट करेंगे और जो जो हमें लगेगा कि हाँ ये काम में नहीं ले सकते अपन, उनको अपन चेंज कर देंगे। तो सबसे पहले मैं एक gear है उसके जो टीथ्स हैं उनको कैसे चेक करते हैं और जो gear है उसमें ओवरऑल डैमेज कैसे चेक करते हैं वो बता देता हूँ। ऑलराइट, सो बेसिकली ये हमारा एक gear है। तो सबसे पहले इसके जो ये वाले पॉइंट्स हैं, पिन्स हैं या फिर टीथ्स हैं, जो भी आप इनको बोलना चाहें, इनको इंस्पेक्ट करेंगे। अगर इनमें इस साइड या फिर इस साइड अगर डैमेज होगा तो हमें इसको चेंज करना पड़ेगा। साथ ही साथ इसकी जो ओवरऑल जो बिल्ड है उसको भी इंस्पेक्ट करेंगे, इसमें किसी भी टाइप का कोई क्रैक नहीं होना चाहिए, या फिर इसका ये वाला जो सेक्शन है जहाँ पर जो शिफ्ट फोक है वो चलता है उसमें किसी भी टाइप का कोई स्क्रैच नहीं होना चाहिए। मतलब थोड़ा बहुत चलेगा लेकिन ज़्यादा स्क्रैचेस होंगे तो फिर जो gear शिफ्टिंग है उसमें प्रॉब्लम हो सकती है। अब बारी आती है फाइनली इसके जो टीथ्स हैं उनको इंस्पेक्ट करने की। तो जो टीथ्स हैं उनको इस साइड से भी इंस्पेक्ट करना है और उसके बाद इसको रोटेट करके इस साइड से भी इंस्पेक्ट करना है। साथ ही साथ यहाँ पर जो शाफ्ट है वो राइड करेगी तो ये भी ज़्यादा कटा हुआ नहीं होना चाहिए। और यहाँ पर ये रहा एक बैड एग्जाम्पल। अभी इसको मैं कंपेयर करने के लिए जो नया वाला है वो अनबॉक्स करता हूँ और दिखाता हूँ साइड बाय साइड रख के कि इसमें कितना ज़्यादा डैमेज है। ऑलराइट, सो इसका जो रिप्लेसमेंट आइटम है वो जेन्युइन हीरो की तरफ से इसके ये पार्ट नंबर है। साथ ही साथ इसकी प्राइस है सिक्स हंड्रेड एंड ट्वेंटी रुपीज़, जो कि इतने छोटे से पीस के लिए मेरे को बिल्कुल भी रीजनेबल नहीं लगी। और ये सबसे ज़्यादा ख़राब होता है, तो आई थिंक इनको इसको या तो अच्छी क्वालिटी का बनाना चाहिए या फिर इसकी प्राइस कम करनी चाहिए। एनीवेज अपन उसमें क्या ही कर सकते हैं। तो ये नया gear है और अभी आई होप आप देख पा रहे हैं साइड बाय साइड कंपैरिजन। इनका जो कलर है वो प्रॉब्लम नहीं है, बट इसमें आप देखेंगे तो इसके जो मटेरियल है वो डिग्रेड होने लग गया है और यहाँ पर ये बिल्कुल सही लग रहा है। और ये रहा यहाँ पर एक और बैड एग्जाम्पल। वैसे ये इतना ख़राब नहीं है बट इसमें शुरुआत हो चुकी है, तो अगर अपन इसको ऐसे ही छोड़ देंगे तो फिर ये फ्यूचर में engine को फिर से ओपन करने का रीज़न बन सकता है, तो बिल्कुल रिस्क नहीं लेने का इस मामले में। ये रही इसकी प्राइस, ये इसके रहे पार्ट नंबर। ऑलराइट, सो जो गियर्स हैं उनका इंस्पेक्शन वाला पार्ट हो चुका है, जो रिप्लेस करना था अपने को वो आइटम अपन ने रिप्लेस भी कर दिया। उसके अलावा अब बारी आती है जो वॉशर्स वगैरह हैं, कॉलर्स वगैरह हैं और जो शाफ्ट है इटसेल्फ उसकी। तो बेसिकली जो शाफ्ट है उसमें वैसे जो आउटपुट शाफ्ट है उसमें यहाँ पर आपको ज़्यादातर डैमेज मिल सकता है, बिकॉज कई बार क्या होता है कि जो चैन स्प्रोकेट है उसकी वजह से डैमेज हो जाता है। तो अच्छे से चेक कर लें कि इसके सारे जो पोर्शंस हैं वो प्रॉपर कंडीशन में हो। साथ ही साथ पीछे की साइड भी आप इंस्पेक्ट कर लें एक बार कि इसमें कोई भी अनइवननेस ना दिखे आपको, डैमेज ना दिखे। उसके बाद बारी आती है जो वॉशर्स हैं और जो लॉक्स हैं उनकी। तो वॉशर्स हैं वो तो बहुत ही रेयर केस में डैमेज होंगे, मैंने तो अभी तक किसी डैमेज washer को देखा नहीं है। और बारी आती है लॉक्स की, तो वैसे तो टू बी ऑनेस्ट इनको आपको हर टाइम चेंज करना चाहिए, बट ये ऐसी चीज़ें हैं जो कि बहुत ही मुश्किल से मिलती हैं। तो अगर आप नहीं मिल रही हैं तो आप इसको चेक कर लें कि ये बेंड तो नहीं है या फिर इसकी जो लॉकिंग कैपेसिटी है वो तो एटलीस्ट डैमेज नहीं रहनी चाहिए, बिकॉज अदरवाइज अगर ये ज़्यादा एक्सपेंड हो जाएगा तो फिर ये lock नहीं कर पाएगा और इसकी वजह से काफ़ी सीरियस डैमेज हो सकता है engine में। एंड उसके बाद let's move on to the shifter drum part. तो शिफ्टर ड्रम बेसिकली जो गियर्स हैं उनको शिफ्ट करने का काम करता है जब अपन फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ में शिफ्ट करते हैं। तो ये जो है, ये जो शिफ्ट फोक्स हैं इनको अप एंड डाउन रोटेट करके और जो गियर्स हैं उनको सेलेक्ट करने में हेल्प करता है। तो सबसे पहले जो शिफ्टर ड्रम है उसको इंस्पेक्ट करेंगे। तो ड्रम में बेसिकली अपने को ये इंस्पेक्ट करना है कि इसमें इस साइड डैमेज ना हो, इसके जो थ्रेड्स हैं वो खराब ना हो। उसके बाद इस साइड भी सेम चीज़ है, वही थ्रेड वगैरह देखना है। उसके बाद बारी आती है ये वाला सरफेस। तो ये जो शाइनी पार्ट है इसमें आप मेक श्योर करें कि स्क्रैचेस ना हो। यहाँ पर हल्का हल्का रस्ट लगा हुआ है बिकॉज ये अभी ऑयल में मर्ज नहीं है ना, इसकी वजह से तो ये चलेगा, बट इसमें कोई डीप स्क्रैचेस नहीं होने चाहिए जिनसे कि जो शिफ्टिंग है उसकी जो स्मूथनेस है उसमें कोई फर्क आ सके। और साथ ही साथ इसकी जो ये गैलरीज हैं जिनके अंदर जो शिफ्ट फोक्स हैं उनकी जो पिन्स हैं वो राइड करती हैं, उनको अच्छे से इंस्पेक्ट करें। फिर बारी आती है जो न्यूट्रल इंडिकेटर प्लेट है उसकी, तो ये डैमेज्ड है एज यू कैन सी। इस साइड पे आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें ये वाला जो पोर्शन है ये बेंड हो रखा है, तो इसको हम रिप्लेस करने वाले हैं। तो ये रही पुराने वाली और ये है इसके कंपैरिजन में न्यू। उसके बाद बारी आती है जो शिफ्ट फोक है उसकी, उसकी जो pin है जिसकी हेल्प से ये जो ड्रम है उसमें स्लाइड करता है, और उसकी जो लॉकिंग clip है, इन तीनों को इंस्पेक्ट करने की। जो clip है ये कुछ इस तरीके से दिखनी चाहिए। इसमें अगर थोड़ा सा भी बेंड है या फिर आपको लग रहा है कि इसमें कहीं से भी टूटने के चांसेस हैं तो इसको आप चेंज कर दें। और ये जो pin है ये स्मूथ होनी चाहिए पूरा 360। अगर इसमें स्क्रैचेस हैं या एक जगह से ये कट गई है तो आपको इसको चेंज करना पड़ेगा। अब बारी आती है जो शिफ्ट फोक है उसको इंस्पेक्ट करने की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें एक अबनॉर्मल स्क्रैच है जो कि काफ़ी डीप है।
और अगर आप दूसरी साइड देखेंगे तो यहाँ पर जब आप रब करेंगे अपनी फिंगर तो आप फील कर पाएंगे कि ये जो सरफेस है ये यहाँ पर थोड़ा सा उठा हुआ है और यहाँ पर ये कटना शुरू हो चुका है एंड उसकी वजह से इसमें यहाँ पर एक ग्रूव बन गया है। और इसको चेंज करना पड़ेगा, इसका ओ ई एम रिप्लेसमेंट पार्ट आता है उससे। टू हंड्रेड एंड सिक्सटी फाइव रुपीज़ इसकी प्राइस है और ये इसका पार्ट नंबर है। और इनको आप साइड बाय साइड चेक कर सकते हैं, इसमें ये जो पोर्शन है ये एकदम फ्लैट है और इसमें यहाँ पर एक स्क्रैच है। और सेम तरीका होने वाला है दूसरे वाला जो शिफ्ट फोक है उसके लिए भी, तो वो मैं शो कर नहीं रहा हूँ। And with that being said, अभी अपना जो gearbox है उसका इंस्पेक्शन और रिप्लेसमेंट वाला पार्ट कंप्लीट हो चुका है। और एक चीज और बता देता हूँ, आउटपुट शाफ्ट में जो सबसे बड़ा gear है वो फर्स्ट gear है, उसके बाद सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ। और इनपुट शाफ्ट में जो सबसे छोटा gear है वो फर्स्ट gear है। So first, second, third and fourth, because इसमें एक gear है वो जो शाफ्ट है उसी में बिल्ट इन है। एंड अब बारी आती है इसको असेंबल करने की। ओके, सो अभी स्टार्ट करेंगे अपनी जो इनपुट शाफ्ट है उससे एंड उसके बाद आउटपुट शाफ्ट है उसकी तरफ मूव ऑन करेंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल जो इलेवन टीथ वाली अपनी जो शाफ्ट इटसेल्फ है जिसके अंदर जो इलेवन टीथ वाला gear है वो बिल्ट इन है उसको लेना है। एंड उसके बाद जो सेवनटीन टीथ वाला जो gear है जिसको हमने अभी रिसेंटली न्यू पार्ट के साथ रिप्लेस किया है, उसमें जो फ्लैट वाला जो सेक्शन है, मतलब एक साइड तीन आपको सेक्शंस उभरे हुए दिखेंगे बट एक साइड आपको फ्लैट दिखेगी, तो वो फ्लैट साइड है उसको इस साइड रखते हुए इसको ऑल द वे यहां तक कुछ इस तरीके से प्लेस करना है। उसके बाद बारी आती है एक washer लगाने की और एक सर्क्लिप लगाने की। सो वेल इनपुट शाफ्ट के जो वॉशर्स और सर्क्लिप्स हैं वो साइज में छोटे हैं as compare to output shaft, तो उनको आइडेंटिफाई करना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। और इनको हमें लगाना है, वेल washer तो यहाँ पर लग जाएगा और जो सर्क्लिप है वो यहाँ पर आपको ये जो स्लॉट दिख रहा है ये बेसिकली जो कट बने हुए हैं यहाँ पर आकर के lock हो जाएगी। तो सबसे पहले तो washer उसको लगाते हैं। वैसे washer को आप इस तरीके से भी लगा सकते हैं और इस तरीके से भी लगा सकते हैं, not an issue. So here goes the washer. And उसके बाद बारी आती है सर्क्लिप की। एंड उसके लिए अपने को ज़रूरत पड़ेगी एक स्पेशल टूल की जिसको सर्क्लिप रिमूवल या सर्क्लिप इंस्टॉलर टूल भी बोलते हैं। सो, इसको थोड़ा सा एक्सपेंड करेंगे, ज़्यादा एक्सपेंड नहीं करना, अदरवाइज सर्क्लिप है वो ज़्यादा एक्सपेंड हो जाएगी एंड उसके बाद वो प्रॉपरली lock नहीं करने वाली है। और अभी एक छोटे फ्लैट हेड Screwdriver की हेल्प से अपन जो सर्क्लिप है उसको पुश करते जाएंगे और जो स्लॉट है उसमें जैसे ही सर्क्लिप चली जाएगी तो एक क्लिक ऐसे करके साउंड आएगी। एंड उसके बाद जो सर्क्लिप है उसको थोड़ा सा रोटेट करके देखेंगे कि ये जो इसका जो स्लॉट है उसमें फिट हो गई है क्या। ऑलराइट, सो वैसे ये जो प्रोसेस अभी अपन कर रहे हैं इसमें अपने को मेक श्योर करना है कि अपन जो ये पोर्शंस हैं जैसे कि ये गियर्स हो गया, इसके अंदर वाला सेक्शन हो गया, वॉशर्स हो गए, इन सबको अच्छे से engine ऑयल से लुब्रिकेट रखना है। बट इसमें मैंने नहीं लगाया बिकॉज अभी जो Camera है उसके अंदर रिफ्लेक्शन आएगा एंड अपने को रिफ्लेक्शन नहीं चाहिए बिकॉज फिर आपको अच्छे से समझ नहीं आएगा। तो मैं जैसे ही ये फिनिश कर लूँगा उसके बाद मैं इसको अच्छे से ऑयल कर दूंगा एक एक gear को इनसाइड एंड आउट। एंड अब बारी आती है जो ये ट्वेंटी वन टीथ वाली अपनी जो gear है इसको लगाने की।
सो, इसमें बेसिकली ये वाला जो सेक्शन दिख रहा है जिसके अंदर आपको ग्रूव्स बने हुए दिख रहे हैं और इस साइड पे आपको सेक्शंस हैं वो बाहर निकले हुए दिख रहे हैं तीन। तो ये जो सेक्शन है इसको बाहर की तरफ रखते हुए इसको कुछ इस तरीके से प्लेस करेंगे और ये वाला जो gear है ये इसके अंदर कुछ इस तरीके से lock भी होता है। उसको आप आगे कर लेंगे तो ये फ्री रोटेट करेगा, पीछे करते ये lock हो जाएगा। उसके बाद लगाएंगे इसमें एक lock को जो कि यहाँ पर लगेगा। वैसे इसमें washer क्यों नहीं लग रहा है तो वो मैं बता देता हूँ। ये वाला जो gear है ये फ्री रोटेट हो रहा है, तो इसका जो मूवमेंट है वो प्रॉपर्ली बना रहे, कोई भी चीज़ डैमेज ना हो, उसके लिए यहाँ पर washer दिया जाता है। बिकॉज ये जो सर्कलिप है इसमें आप देख सकते हैं कि साइड कट बना हुआ है, तो इसमें कट होने की वजह से ये इसका जो रोटेशन है उसमें थोड़ी सी डिफिकल्टी क्रिएट कर सकती है, उसकी वजह से इसमें washer दे रखा है। बट ये जो gear है ये हमारी जो शाफ्ट है उसी के साथ रोटेट करता है एज यू कैन सी। तो इसके लिए हमें इसमें washer लगाने की जरूरत नहीं है, सीधा यहाँ पर इस वाले स्लॉट में ये lock ही लगेगा। उसके बाद बारी आती है washer को लगाने की एंड अपना जो 24 टीथ वाला gear है उसको लगाने की। तो सबसे पहले लगाएंगे washer जो कि यहाँ पर लगेगा। अब ये जो gear है इसको हम इस साइड से बाहर की तरफ रखेंगे बिकॉज अंदर इसमें स्लॉट बने हुए हैं और ये जो स्लॉट्स हैं ये इसके ये जो तीन टैब्स हैं इनके अंदर lock होते हैं। तो इसको लगाया, ट्विस्ट करके देखा, ये lock हो रहा है। एंड फाइनली अपनी जो इनपुट शाफ्ट है वो कंप्लीट हो चुकी है, तो इसको रखते हैं साइड में एंड अभी जो आउटपुट शाफ्ट है उसकी असेंबली है वो कर लेते हैं। अभी सबसे पहले हमारी जो आउटपुट शाफ्ट है उसको लेकर के washer और सर्कलिप है इसको इंस्टॉल करते हैं। तो इनमें से दो washer सेम है और एक washer है वो अलग है। तो ये जो अलग washer है जो साइज में बड़ा है ये लगने वाला है हमारा जो सबसे बड़ा वाला जो gear है फर्स्ट gear उसकी साइड, एंड बाकी के जो दो हैं वो बीच में लगेंगे। तो सबसे पहले जो washer है उसको यहाँ से कुछ इस तरीके से इंसर्ट करेंगे एंड ये यहाँ पर आकर के अपने आप रुक जाएगा, मींस lock हो जाएगा। एंड उसके बाद ये जो washer है इसको स्टॉप करने के लिए ये जो सर्कलिप है इसको इंस्टॉल करेंगे। उसके बाद लगेगा ये वाला gear जो कि 29 टीथ का है और इसमें एक साइड वाला जो gear है वो बड़ा है और एक साइड जो gear है वो छोटा है। तो जो छोटा वाला साइज है उसको होल्ड रखते हैं और उसको कुछ इस तरीके से रखते हुए लगाना है। सिंपल सा लॉजिक है, हमारा जो फर्स्ट gear है उसकी साइज और इसके जो टीथ्स हैं उनकी साइज के अकॉर्डिंग हमने इसको यहाँ पर रखा है। अभी बारी आती है ये वाला जो gear है इसको lock करने की, एंड ये हमारी जो शाफ्ट है उसके साथ ही घूमता है, इसलिए इसमें कोई भी washer नहीं लग रहा है इस साइड। और अभी यहाँ पर लगेगा एक washer, बिकॉज नेक्स्ट जो gear लगने वाला है 26 टीथ वाला, वो सबसे पहले तो इसमें ये वाला जो सेक्शन है इसको अंदर की तरफ रखना है और जो प्लेन सेक्शन है मतलब जिसमें किसी भी टाइप के खड्डे या ग्रूव्स नहीं बने हुए हैं उसको बाहर की तरफ रखते हुए लगाना है। washer लगाने का पॉइंट क्या है, बिकॉज ये फ्री रोटेट कर रहा है इसलिए चेक कर लेंगे प्रॉपरली स्लॉट हो रहा है क्या। उसके बाद फिर से एक washer लगेगा बिकॉज ये वाला जो gear है इसको दोनों तरफ से हमें फ्री रखना है। और रीज़न है ये वाला gear, बिकॉज ये वाला जो gear है ये हमारी जो शाफ्ट है उसके साथ रोटेट करता है, तो इसलिए ये वाला जो gear है इसको फ्री रखना काफ़ी ज़रूरी है। सो, इसमें दोनों साइड वॉशर्स लग गए एंड उसके बाद लास्ट में ये वाला gear लगता है। तो ये वाला gear है इसको आप किसी भी डायरेक्शन में लगा सकते हैं, इसमें कोई फिक्स डायरेक्शन नहीं है, ये बाई डायरेक्शनल है। लास्ट में लगेगा यहाँ पर जो छोटी साइज़ का जो washer है वो। अब बारी आती है इस साइड की। तो यहाँ पर सबसे पहले तो एक स्लीव या कॉलर जो भी आप बोलना चाहें वो लगेगी यहाँ पर कुछ इस तरीके से। एंड उसके बाद लगेगा हमारा वो वाला gear जो साइज में सबसे बड़ा है, जो कि 35 टीथ का है। एंड ये वाला जो gear है ये 23 टीथ का है, जस्ट इन केस अगर मैंने नहीं बताया तो। सो, ये 35 टीथ का gear है और इसमें ये वाला जो सेक्शन है मींस कि इसमें जो इसका सरफेस है उससे और इसका जो ये बीच वाला सेक्शन है इसके बीच में गैप है, और ये वाली साइड है इसमें थोड़ा सा गैप है ना के बराबर। तो ये वाला जो सेक्शन है इसको हम अंदर की तरफ रखेंगे एंड लास्ट में लगेगा ये washer. और इसी के साथ हमारा जो gearbox है उसकी जो गियर्स की असेंबली है वो होती है कंप्लीट। अभी इनपुट शाफ्ट रहती है इस तरीके से और आउटपुट शाफ्ट इसके अपोजिट रहती है, और ये कुछ इस तरीके से एक दूसरे के साथ में इंगेज होते हैं। अब गियर्स तो बन गए, अब बारी आती है इनको सेलेक्ट करने के लिए जो मैकेनिज्म चलता है उसको रिबिल्ड करने की। ऑलराइट, सो सबसे पहले अपना जो न्यूट्रल पोजीशन सेंसर है उसको इंस्टॉल करने की बारी है। सो, इसमें ये जो साइड है जहाँ पर ये clip निकली हुई है, इसको ये वाला जो होल है इसके अंदर से पास थ्रू करना है और इसका ये वाला जो सेक्शन है इसको यहाँ पर कुछ इस तरीके से प्लेस करके इसको पुश करना है। I don't know अगर आपको दिख रहा है या नहीं, बट यहाँ पर जो clip हमने अंदर की साइड पुश की थी उसको यहाँ से एक फ्लैट हेड Screwdriver की हेल्प से कुछ इस तरीके से बेंड करना है। और अभी बारी आती है जो शिफ्ट फोक है उसको इंस्टॉल करने की। तो इसमें ये फ्लैट साइड है और ये वाली साइड है, इसमें आप देख सकते हैं कि जो शिफ्ट फोक का जो राउंड वाला सेक्शन है और जो फ्लैट वाला सेक्शन है उसमें कितना गैप है। तो ये वाली जो साइड है इसको हम इस तरीके से होल्ड रखेंगे एंड इसको इस तरीके से इंस्टॉल करना है। न्यूट्रल पोजीशन सेंसर है, उसकी जो प्लेट है वो इस साइड है और साथ ही साथ यहाँ पर ये जो होल है ये वाला, इसको ये वाली जो लाइन बनी हुई है इसके अंदर ला करके अलाइन करना है। एंड उसके बाद ये जो pin है इसमें ये जिस साइड कट बना हुआ है उसको ऊपर की तरफ रखना है एंड यहाँ पर इसमें इसको ड्रॉप कर देंगे। और जब ये ऑल द वे अंदर की साइड ड्रॉप हो जाए तब ये एक clip लेनी है एंड इसमें एक साइड आपको एक कर्व दिखेगा और एक साइड आपको फ्लैट दिखेगी। तो जो फ्लैट वाली साइड है उसको यहाँ पर कुछ इस तरीके से प्लेस करना है एंड उसके बाद इंसर्ट कर देना है। तो जो फ्लैट वाली साइड है वो अंदर से आ रखी है एज यू कैन सी, और जो कर्व है वो यहाँ पर आकर के lock हो गया है। और अभी हम इसको रोटेट करके देखेंगे। सो एज यू कैन सी इसको जितना रोटेट होना चाहिए ये उतना हो रहा है। अब बारी आती है जो दूसरा शिफ्ट फोक है उसको इंस्टॉल करने की। तो इसको हमने इस तरीके से लगाया है, इस तरीके से। तो ये वाला जो है इसको हम उल्टा कर देंगे, मींस इसमें जो फ्लैट साइड है उसको अंदर की तरफ रखेंगे और इसका ये वाला जो होल है इसको यहाँ पर अलाइन करेंगे। एंड उसके बाद जो pin है उसमें जो कट वाला सेक्शन है उसको ऊपर की तरफ रखते हुए कुछ इस तरीके से ड्रॉप करके अलाइन कर देंगे। एंड उसके बाद इस साइड से ये वाली जो clip है इसको लगाना है।
ऑलराइट, सो अभी हमारा जो शिफ्टर ड्रम है, बेसिकली जो शिफ्ट असेंबली है, उसको हमारे जो गियर्स हैं उनके अंदर प्लेस करना है। ये जो शिफ्ट फोक्स हैं इनको, तो इनको कुछ इस तरीके से होल्ड रखेंगे। अभी न्यूट्रल पोजीशन सेंसर वाली जो प्लेट है वो उस साइड आएगी जिस साइड हमारी जो आउटपुट शाफ्ट है उसमें स्प्रोकेट लगता है, तो इसको हमने इस साइड कर लिया। अभी उसके बाद हम अगर देखते हैं तो जो एडजस्ट होने वाले गियर्स हैं वो इसमें ये वाला है और इस वाली में ये वाला है, और इसके जो ये वाले कट्स हैं दोनों साइड, ये वाले और ये वाले, इसमें ये ऊपर की तरफ है और ये नीचे की तरफ है। तो हमारे जो शिफ्ट फोक हैं उनमें ये वाला शिफ्ट फोक है, ये ऊपर की तरफ है, ये नीचे की तरफ है। तो इसको इसमें फिट करेंगे कुछ इस तरीके से और इस वाले को इसमें, एंड उसके बाद एक बार इसको रोटेट करके देखते हैं। सो, ये काफ़ी सही तरीके से काम कर रहा है। ऑलराइट, सो इसी के साथ अपना जो splendor का gearbox है वो होता है कंप्लीट। एंड नेक्स्ट वाली वीडियो में इसका जो क्रैंककेस है उसको असेंबल करने वाले हैं। तब तक के लिए आप नए हैं तो channel को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बाकी सारी वीडियोज़ वो चेकआउट कर सकते हैं। और अगर आपने वो सब कर लिया है तो थोड़ा सा सब्र कीजिए, नेक्स्ट वाली वीडियो थोड़ी जल्दी ही आएगी। पहले दो ढाई महीने का गैप आया, उतना नहीं आएगा आपकी बार। With that being said, that's about this video guys. I hope इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। अगर ऐसा है तो channel को आप सपोर्ट कर सकते हैं। एंड uh, मिलते हैं फिर कभी किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।